हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब then है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉ दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉ दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, आज मैं आपको एक स्पेशल टिप्स दूंगा जिनको रात में नींद नहीं होती, यानी जिन्हें insomnia की समस्या है। नींद ना होना और उसका परिणाम अगले दिन सुबह में जो दिखना, ये वही जानता है जो ये समस्या को झेलता है। आज के दिन में अनगिनत लोगों को इस तरीके की समस्या से जूझना पड़ रहा है, क्योंकि हमारी जो लाइफस्टाइल है और हमारी जो जिंदगी हम जिस तरीके से जी रहे हैं वो सारा इसके लिए जिम्मेदार है। हम जितना मॉडर्न होने को कोशिश करते हैं, मॉडर्न तो कमी हो रहे हैं, मगर बीमारी को पालते हैं ज़्यादा। जो हमारी खान पीन की आदत है, जो हमारी ज़िंदगी जीने की जो आजकल तरीका है, और जो खाने में जो समय हमारी सही ढंग से जो हम टाइम फिक्स करके खाना नहीं खा पाते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा कारण है insomnia का। इसके साथ साथ बहुत सारे मेडिसिन का साइड इफेक्ट है, कई सारी बीमारी से जूझने के कारण भी दोस्तों ये insomnia की समस्या हो जाती है। उसके साथ साथ जो खास करके IT, BPO वगैरह में काम करते हैं, शिफ्ट ड्यूटी करते हैं, उनके लिए भी ये समस्या दोस्तों आज के दिन में गंभीर हो चुकी है। तो दोस्तों ये चीज से बचने के लिए, यानी insomnia से बचने के लिए आपको मैं सिर्फ एक पॉइंट आज आपको बताऊंगा, एक पॉइंट, और इसको अगर आप तरीके से इस्तेमाल करते हो तो दोस्तों आपका insomnia की समस्या ठीक हो सकती है। उसके पहले मैं कह रखूं कि gastritis की समस्या को भी आपको ठीक करना पड़ेगा अगर आपको अच्छी नींद चाहिए, यानी जिसकी पेट अच्छी रहती है दोस्तों, देखा गया है उसको नींद भी दोस्तों अच्छी होती है। तो सपोर्टिंग जो पॉइंट्स होती है वो भी थोड़ा आपको गाइड कर दूंगा, मगर मेन जो पॉइंट है वो पहले आपको दिखा देता हूं, जिससे आपको दोस्तों नींद आएगी। आप दोस्तों ये बीच का हिस्सा ये देखो, ये वाला हिस्सा इधर, ये जो स्पॉट बना रहा हूं, इसको दबानी है सुबह 50 बार इस साइड में, और सेम आपको क्या करनी है, इधर भी दबानी है।
यहाँ ये भी दोस्तों दबानी है 50 बार, यानी 50 टाइम सुबह इधर दबानी है इस हाथ से इस तरीके से ऐसा, और इस हाथ से दोस्तों दबानी है इसको 50 बार। फिर 4 घंटे के बाद, 5 घंटे के बाद लंच के पहले एक बारी फिर दबानी है 50-50 बार। शाम जब हो जाए इवनिंग के समय में फिर से दबानी है 50-50 बार। आखिर में आपको दबानी है रात के डिनर के लगभग 1 घंटे के बाद, यानी डिनर करके हल्का डिनर करिएगा, बहुत ही हल्का, एक फुल्का कहते हैं ना, एक फुल्का ही लेना है दोस्तों। कई लोग कहते हैं कि हम फ्रूट्स वगैरह खाते हैं रात में, उनके लिए भी मैं कहता हूं कि आप एक रोटी जरूर लें। फ्रूट्स तो आपको जो लेना है आप ले सकते हो, एप्पल वगैरह, मगर केला वगैरह मत खाइए। कहते हैं ना, कई वीडियो में मैंने देखा हूं लोग कहते हैं कि रात में केला खाओ नींद अच्छी हो जाएगी। दोस्तों केला आप सुबह खाइए। सुबह अगर हम केला खाते हैं तो हमारे शरीर में गोल्ड के तरह दोस्तों काम करता है। रात में खाते हैं तो दोस्तों डायमंड के तरह काम करता है, क्योंकि जहरीला तत्व बढ़ जाती है शरीर में, इसलिए रात में केला ना लें। एक फुलका लें, थोड़ा सा दाल लें और एक ग्लास गुनगुना दूध लें जिन्हें सूट करता है। अदरवाइज आप नॉर्मल गुनगुना पानी भी दोस्तों पी सकते हो विंटर और बारिश में, और गर्मी के समय में नॉर्मल पानी पीजिए। कोई भी ठंडा चीज रात में दोस्तों ना लें। और रात को डिनर के बाद जरूर टहलें, आधा किलोमीटर, 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, जो भी संभव हो सकता है टहलें जरूर, क्योंकि रात को हमारा खाना हजम करने का क्षमता दोस्तों कम हो जाता है, क्योंकि चंद्रमा की प्रकोप ज्यादा होती है। सूर्य की प्रकोप होने से दिन के समय में खाना जल्दी पचता है। चंद्रमा की प्रकोप जो है अगर वो रहता है तो खाना कम पचती है, और एक्टिव तो हम तो रहते ही नहीं रात में। और उनके लिए तो बहुत मुसीबत है जो खास करके रात में जग के काम करते हैं अनिद्रा होके, फिर वो टाइम टेबल बिगड़ जाती है ब्रेन की। कभी दिन में काम किए, कभी रात में काम किए, कभी रात में सोए, कभी दिन में सोए, ऐसे होके दिमाग समझ नहीं पाता कि मुझे सोना कब है। फिर वो बड़ा अजीब सा हालत बन जाता है ब्रेन के अंदर, फिर वो आपको सोने नहीं देता, वही insomnia में कन्वर्ट हो जाती है। ये भी एक कारण है, जैसे बाकी कारण तो बहुत सारी है, मैं आपको जैसे बताया अभी। तो खाना खाने के बाद टहलना है, टहलने के बाद जब बिस्तर में आओगे दोस्तों, आपको यही पॉइंट, सेम पॉइंट को आपको हंड्रेड हंड्रेड टाइम्स दबानी है, सौ सौ बार, कुछ नहीं, ऐसे ऐसे दबाए, फिर थोड़ा यहां दबाए, गिनती करते जाइए, 100 कंप्लीट होना चाहिए इधर, 100 कंप्लीट होना चाहिए इधर।
इसके साथ सपोर्टिंग पॉइंट दोस्तों आपको दिखाता हूं जो आपको नींद में हेल्प करेगा। सपोर्टिंग पॉइंट को आपको दोस्तों दबानी है 20-20 बार। जब भी इसको 50 दबाते हो तब भी इसको 20 दबानी है, रात में जब इसको 100 दबाते हो तब भी इसको सपोर्टिंग पॉइंट आपको 20 दबानी है। यानी हर उंगलियों के आखिर का पॉइंट इधर, ये सपोर्टिंग पॉइंट है दोस्तों। ये, ये जो रेड कलर मैंने इसमें लगाया हूं, इसको 20 टाइम ईच दबानी है। सुबह एक बारी, दोपहर एक बारी, शाम एक बारी, रात में एक बारी। एक बार रिपीट कर देता हूं, सुबह 50 50, फिर 4-5 घंटे के बाद लंच के पहले 50 50, इवनिंग में 50 50, ये जो दिखा रहा हूं थंब, और रात में डिनर के बाद थोड़ा टहल के आने के बाद बिस्तर में जब सोने जाएं तो दोस्तों दबाइए 100 100। और सपोर्टिंग पॉइंट जो है दोस्तों, ये आपको हर बारी में 20-20 दबानी है, सुबह, दोपहर, शाम और रात। इसके साथ साथ दोस्तों गैस का पॉइंट आप थोड़ा से 7-8 बार ऐसे दबा दीजिएगा हर एक बारी में। 4 बारी जैसे मैं अभी फार्मूला बताया, चारों बारी में गैस पॉइंट दबेगा ही दबेगा। खाने को हजम करने के लिए, थोड़ा जो क्षमता बढ़ाने के लिए liver का पॉइंट दोस्तों, राइट आपका जो पाम है, यहां अगर ये लाइन मैंने खींचूं इस तरीके से आके liver इधर है, मैं इसको रेड में यहां पे मार्कर से दिखा देता हूं। ये पॉइंट को भी आपको 30 टाइम्स दबानी है, सुबह एक बारी, दोपहर में एक बारी, शाम को एक बारी, रात को सोने के पहले एक बारी। ये सपोर्टिंग पॉइंट हो गया, ये 30 टाइम्स आपको दबानी है। ये पॉइंट को तो खाना खाने के पहले ही दबा लें तो अच्छा है। liver का पॉइंट खाना खाने के पहले ही दबा लें दोस्तों। और ये पॉइंट और ये सब पॉइंट आप रात को जैसे मैंने बताया हूं सोने के पहले पूरे तरीके से दबाइएगा तब सोइएगा। सिर्फ रात का डिनर के पहले ये पॉइंट को, liver पॉइंट को पहले दबा लीजिएगा। दोस्तों सारा आपको ना 4 कलर का फोटो के साथ मेरी किताब में, ये आपकी अंग्रेजी किताब है my health in my hand, ये ऑनलाइन अमेज़न पे मिलती है, सब है फोटो के साथ ही दोस्तों। जैसे पॉइंट कर करके दिखाता हूं, ये सारे ऐसा ही इसमें बताया हूं। एक बारी आप इसको घर में आज हेल्थ डिक्शनरी रखें, acupressure का नॉलेज, ayurveda का नॉलेज, छोटी-छोटी बीमारी हो बड़ी बीमारी हो, सबका इलाज इसमें दे रखा हूं। 10 साल की मेहनत है, आप घर में लाइए और इसका इस्तेमाल करें दोस्तों। फिर से भी वो पॉइंट दिखाता हूं, ये liver का पॉइंट एडिशनली दिया, ये जो लाल स्पॉट बनाए हूं ये भी एडिशनल ही है।
मेन पॉइंट ये है, एक पॉइंट जो सिंगल पॉइंट दिखाया हूँ, ये होता है आपको नींद कराएगा दोस्तों। gas का पॉइंट भी आपको एडिशनली मैंने बताया, क्योंकि पेट जितना बढ़िया रहेगा, gas वगैरह कम होगा, उतना दिमाग पे दोस्तों gas नहीं चढ़ेगा। क्योंकि gas भी अगर दिमाग में चढ़ जाता है, छाती पे चढ़ जाता है, तो दोस्तों हमें नींद नहीं होगी, हमें बेचैन कराएगा, हमें बेचैनी होगी, हमें स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन ये सब होना शुरू हो जाएगा। इसलिए gas से बचें। और लास्ट टिप्स जो दोस्तों आपको देना चाहूंगा वो है कि breathing exercise हर रोज सुबह शाम जरूर करें। सौ बार सुबह कर लीजिए, हाथ की मुट्ठी बंद करें, टाइट करके इस तरीके से, और फिर रिलैक्स्ड होकर हाथ को छोड़ें। जब ऐसा हम दबाते हैं मुट्ठी, तो जहां इंडेक्स फिंगर टच होता है वो एड्रेनल ग्लैंड हमारा blood pressure को कम करता है। मिड फिंगर जहां टच होती है हमारी किडनी को सेहतमंद रखता है। रिंग फिंगर जहां टच होती है इससे डायबिटीज कंट्रोल होता है। और लेफ्ट साइड का लिटिल फिंगर जहां टच होती है ये हमारे हार्ट को बेहतर रखता है दोस्तों। उसके साथ साथ राइट साइड में बाकी सारे पॉइंट सेम है, सिर्फ जो लिटिल फिंगर है वो जहां टच होती है वो liver को दोस्तों हेल्दी रखता है। बाकी ये आपका डायबिटीज के लिए, ये हो गया आपका किडनी के लिए, ये हो गया आपका blood pressure के लिए। तो जब हम ये ब्रीथ करते हैं, सांस लेते हैं, मुट्ठी बंद रखते हैं, फिर बाहर निकालते हैं, तो इससे क्या होता है, acupressure का पॉइंट भी दब जाती है, हमारे वाइटल ऑर्गन्स भी दोस्तों अच्छे रहते हैं, और साथ साथ आपकी सांस की क्रिया भी हो जाती है। दो सेकंड के लिए रोकना है, फिर बाहर निकालना है। सुबह सौ बार कर लें, शाम सौ बार कर लें, अगर आपके पास टाइम है, नहीं तो शाम को पचास तो कम से कम करें ही करें। मगर हंड्रेड हंड्रेड अगर करोगे तो पुराने से पुरानी आपकी जो insomnia की समस्या है वो दोस्तों हेल्पफुल हो जाएगा ठीक होने में। ज़्यादा भी बढ़ा सकते हो, कोई लोग पूछते हैं कि हम ज़्यादा कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो अगर आपके पास समय है और कर पाते हो तो शाम के समय आप दो सौ बार कर लो और सुबह के समय सौ बार कर लो। दोस्तों मेहनत करना पड़ेगा, साधना के तरह प्रयोग करना पड़ेगा, हजारों लोगों को फायदा हो रहा है, आपको भी दोस्तों होगा, मगर रेगुलरिटी मेंटेन करनी है, दिन महीना गिनना नहीं है, जिंदगी भर करनी है इसको। और रिजल्ट की जहां तक सवाल है दोस्तों, किसी का पंद्रह दिन में रिजल्ट आ जाएगा, किसी का दो महीने में रिजल्ट आ जाएगा। रिजल्ट आना दोस्तों तय है, करोगे तो पाओगे। हजारों बीमारी दोस्तों आपसे दूर चले जाएंगे। जिससे सांस की समस्या रहती है, रात में ठीक से सांस ले नहीं पाते हैं, जिसको कहते हैं खराटे लेना, वो दोस्तों ठीक हो जाती है। आपका लंग्स, हार्ट, किडनी, हर चीज बेहतर दोस्तों काम करता है। तो करोगे, करोगे तो दोस्तों पाओगे। और कोशिश करो और यार दोस्त के बीच में शेयर करो, किताब अपने घर मंगाओ, घर में रखो, मेहनत करो, दवाई से दोस्तों दूर हो जाओगे। दवाई छूट जाएगी, blood pressure दवाई छूट जाएगी, हार्ट की माइनर प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी, आपका डायबिटीज ठीक हो जाएगी। और क्या चाहिए दोस्तों आपको, हेल्दी लाइफ जियोगे। वॉक करो जरूर, पांच किलोमीटर मॉर्निंग वॉक सुबह करना ही करना है, ऐसा आपने तय कर लीजिए और करके देखिए आपको रिजल्ट आएगी। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो खास था आपके लिए, एक पॉइंट से आपका insomnia ठीक होगी। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।